हेलो, गुड मॉर्निंग, सुप्रभात। कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करती हूँ मेरा पूरा परिवार एकदम स्वस्थ है और मस्त है। तो दिन की शुरुआत हो चुकी है झाड़ू लगाने के साथ में, और आज बहुत प्यारा मौसम हो रखा है, धूप वगैरह तो निकली नहीं है। और मैं हो गई थी सो के, मतलब लेट उठी थी, थोड़ा सा उठने में लेट हो गई थी क्योंकि शाम को लेट सोई थी और सुबह लेट उठी हूँ। बस यही है यार ज़िंदगी। तो आजकल ना मैं नींबू पानी पी रही हूँ, गर्म पानी में नींबू निचोड़ लेती हूँ। और एप्पल रखा हुआ था, बहुत दिन से रखा हुआ था, मैं भूल ही जाती हूँ। मतलब एप्पल खाने का भी मुझे टाइम नहीं मिलता, इतने सारे काम जो होते हैं। सुबह कुछ हल्का फुल्का सा खा लो ना तो थोड़ी एनर्जी सी आ जाती है, उसके बाद काम करो तो काम में भी मन लगता है। और आज खाने में बनने के लिए जा रहे हैं bharwa bhindi और काट के भिंडी बनेंगी और बनेगी अरहर की दाल। तो तीन चीज़ें बनेंगी। तो भिंडी मम्मी ने ही काट दी थी पहले ही, और मैं bharwa bhindi को बीच से चीरा लगा देती हूँ और दाल रख देती हूँ बनने के लिए। तो देखिए सब्जी जो है वो सब तैयार हो चुकी हैं। अभी मम्मी ना इनको बनाएंगी, तब तक मैंने सोचा कि मैं ऑयलिंग कर लेती हूँ क्योंकि आज वेडनेसडे है तो ऑयलिंग करनी है। और आज मैं प्याज का तेल नहीं लगाती हूँ, मैं नॉर्मल विटामिन ई की कैप्सूल डाल लेती हूँ और कोकोनट ऑयल मैं गर्मियों में लगाती हूँ, सर्दियों में तो कोई सा भी ऑयल लगा लेती हूँ। मम्मा अर्थ लगा रही थी मैं सर्दियों में, लेकिन जब गर्मियाँ आती हैं ना तो गर्मियों में कोकोनट ऑयल ठंडा रहता है ना, इसलिए। तो देखिए भिंडी की सब्जी जो है वो बिल्कुल बनके तैयार हो चुकी है और अरहर की दाल भी बनके बिल्कुल तैयार हो चुकी है। अब बनाएंगी मम्मी bharwa bhindi की सब्जी। तो आटा और लगा लेती हूँ। खाना पीना जो है वो सब कुछ बन चुका है। और आजकल ना मैं बहुत जल्दी, मतलब जल्दी जल्दी काम करती हूँ ना तो जल्दी फ्री भी हो जाती हूँ। और देखिए किचन जहाँ पे हमारा चूल्हा रखा है वहाँ मैंने पेपर भी लगा दिया है। मेरे बहुत सारे सब्सक्राइबर कह रहे थे वहाँ पेपर लगा दो, दीवार गंदी हो जाती है। तो पहले मैंने दीवार को साफ़ किया अच्छे से, उसके बाद यहाँ पे लगा दिया है न्यूज़पेपर। तो अभी क्या है कि दीवार जो है सब्जी वब्जी बनती है ना तो मसाले के छींटे जाते हैं, तो वाकई में दीवार बहुत गंदी हो जाती है।
तो सभी लोगों ने ही खाना पीना जो है वो खा लिया था। बर्तन थे जो सारे सारे धुल देती हूँ मैं। और आज मैं लेट उठी थी ना, तो आज नहा भी नहीं पाया मैंने, तो सोचा सारा काम निपटाई देती हूँ, उसके बाद ही नहा लूँगी।
सारा काम कर लिया है, उसके बाद मैंने फ़ोन उठाया। देखिए बिंदी भी हट गई है गर्मी की वजह से। बिंदी के बिना ना चेहरा इतना अजीब सा लगता है ना। आन्या को मैंने तैयार करके बिठा दिया है कि आन्या अपना सारा होमवर्क करेंगी जब तक मम्मा नहा के आएगी। कर लोगे पूरा ट्यूशन का, स्कूल का सारा कर लेना, ठीक है? तो फटाफट से मैं नहा के आ जाती हूँ, फिर मिलती हूँ आप लोगों से। आपको ना मुझे एक चीज़ दिखानी है, ये देखिए लकीरी अपना घर बना रही है। अब भी जस्ट मैंने इसको हटाया और तुरंत इसका प्रोसेस चालू हो गया। इसने फिर से इतना पूरा बना लिया है। अभी मैं नहीं हटा रही हूँ क्योंकि झाड़ू पोछा किया है, फिर गंदा हो जाएगा। कल तक देखते हैं ये कितना घर बना लेती है, फिर मैं हटा दूंगी। आप लोग प्लीज़ ये मत सोचना कि वो अपना इतना मेहनत से घर बना रही है और आप उसको हटा रहे हो। देखो ये चीज़ें हैं ना, कहीं बाहर बनाए जाके पेड़ पे बना ली जाके कोई दिक्कत नहीं है, बट पेंट हो रखा है वो पूरा वहाँ का एरिया ही ख़राब हो जाएगा। तो मैं कल ही इसको हटाऊंगी, अभी इसको करने दो जो भी करना है। तो मैं नहा के आ चुकी हूँ और देखिए दीदी ने बाहर से भूज के भुट्टे भिजवाए हैं, तो भुट्टे खा लेती हूँ, मुझे बहुत अच्छे लगते हैं। खाओगे भुट्टे?
नहीं।
नहीं खाओगे? ठीक है, कुछ भी बात कर लो लोगों के साथ।
चलो। Hello guys, welcome to vlog. ये रही मेरी मम्मा।
आन्या Vlogging कर रहे हैं, कह रहे हम करेंगे।
हाय गाइस, ये लो।
घड़ी किसकी पहनने हो?
चाचू
देखा ना,
चलती नहीं है।
चलती नहीं है, खराब घड़ी पहनने हो, क्या फायदा फिर। और इसके अंदर क्या रख रखा है? कॉपी रख ली। वाह, भुट्टे खा के तो इतना पेट भर गया है ना मेरा कि नींद ही आने लगी है मुझे। और देखो जमीन पे लेटने का ना मजा ही कुछ और होता है एकदम। अभी पोछा भी लगाया ना, एकदम ठंडा ठंडा सा लग रहा है, उनका यहीं पे सो जाऊँ मैं।
रेस्ट तो थोड़ी देर ही किया था मैंने, उसके बाद सोचा कि लग जाती हूँ काम में। तो ये देखिए दो बर्तन रखे थे, दूध था इनमें, तो इन्हें खाली किया तो मलाई लगी थी साइड में। और ये ना बचपन में हम लोग इसको खरोचन बोलते हैं, तो बचपन में मम्मियाँ हम लोगों को ज़रूर खिलाती थी। मैं भी आन्या को खिला देती हूँ, लेकिन अभी आन्या है ही नहीं तो सोचा मैं ही खा लेती हूँ। बचपन की ना याद दिला देती है ये सारी चीज़ें वाकई में, क्योंकि बचपन में जैसे कि मम्मी ने कढ़ाई में दूध गर्म किया तो लास्ट में जो खरोचन होती है ना उसमें चीनी डाल के खाओ तो बहुत टेस्टी लगती है। तो बर्तन तो धुल के रखा ही थी मैं, उसके बाद सोचा आज हेयर वॉश किया था ना मैंने, तो फिर मांग भर लेती हूँ, सिंदूर लगा लेती हूँ, उसके बाद करूँगी खाने की तैयारी।
आज मौसम कितना प्यारा हो रखा है ना। धूप तो आज बहुत कम निकली है, निकली थी थोड़ी बहुत निकली थी, मेरा काम चल गया, मतलब कपड़े वगैरह सूख गए थे, बाकी इतनी नहीं निकली कि बहुत भयंकर गर्मी हो। तो सब सोचा मैंने सब्जी ना छत पे ही काट लेती हूँ, तो तोरई की सब्जी बनेगी, तो तोरई बनेगी नमक मिर्च की, तो तोरई काट लेती हूँ, बस हो जाएगा रेडी खाना शाम का। शाम के खाने में इतना कोई टाइम नहीं लगता है। और दीदी भी आ गई थी, तो दीदी तोरई काट रही हैं और मैं छील रही हूँ। तो देखिए मम्मी ने सब्जी जो है वो छौंक दी है तुरई की। और तुरई की सब्ज़ी मुझे पता नहीं क्यों अच्छी लगती है। सभी लोग बोलते होंगे कि हमें नहीं पसंद है, हमें नहीं पसंद है, लेकिन मुझे तो अच्छी लगती है। मेरे यहाँ तो मतलब बनती रहती है, फिर भी मैं बोर नहीं हुई हूँ खाते खाते, पता नहीं क्यों अच्छी सी लगती है। और मसाले वाली तोरई बनाओ, उसको चावल के साथ खाओ तो बहुत टेस्टी लगती है।
जब तक सब्जी बन रही है तब तक मैं अपनी आन्या को खिला देती हूँ दाल चावल। इन्हें दाल चावल बहुत पसंद है। अभी जो तोरई की सब्जी बन रही है ना, ये नहीं खाएंगी, लेकिन इन्हें यही पसंद है, यही खाएंगी और इनका डिनर हो जाएगा और सो जाएंगी। बलून को मुंह में क्यों दे रखा है, मारूंगी मैं। दाल चावल खाओ, बैठो सही से बैठो। कह रही मम्मा हम चेयर पे बैठेंगे जैसे छोटे छोटे बच्चे बैठते हैं ना, फिर उनकी मम्मा उन्हें खाना खिलाती हैं, ऐसे ही आप मुझे खाना खिलाओ। लो ऐसे कटोरी पकड़ो, ऐसे पकड़ तो लो आप कटोरी, फिर मम्मा आपको खिलाएगी।
Hello guys.
Hello guys बोलो। <laughs> सही ऐसे।
तो हमारी सब्जी जो है वो बनके बिल्कुल तैयार हो चुकी है।
तो सभी लोगों ने ना खाना पीना जो है वो खा लिया है। मेरा ना आज मन ही नहीं कर रहा था, मैंने इनसे छाछ मंगाया था, वही पी लिया था। और देखिए सामान लेके आए हैं, कुछ दिखाती हूँ, मंगाया था मैंने कुछ।
तो निविया का ये मैंने बॉडी लोशन मंगवाया था और आन्या का शैम्पू ख़त्म हो गया था, तो इनके लिए हिमालय का शैम्पू। और ये देखिए चॉकलेट लाए हैं इनके पापा, और आन्या तो सो चुकी हैं, तो अभी इनको फ्रिज में रख देती हूँ, कल जब सो के उठेगी ना तब दूंगी उसे।
मुँह वगैरह धुल के आ चुकी हूँ मैं। और देखिए आजकल ना मैं ये वाली क्रीम यूज़ कर रही हूँ ममा अर्थ की। एक मेरी सब्सक्राइबर थी, उन्होंने पूछा था कि आपकी ड्रेसिंग टेबल में ममा अर्थ का क्या क्या रखा है। तो एक डे क्रीम रखी हुई है जो कि मैं कई बार दिखा चुकी हूँ, सनस्क्रीन रखी है, और ये नई क्रीम मंगाई है मैंने ममा अर्थ की, vitamin C sleeping mask. First time try कर रही हूँ मैं। एक्सपीरियंस की अगर बात करूँ ना तो ऑयल बहुत ज़्यादा इसमें, मतलब बिल्कुल भी नहीं है ऑयल। तो जिन लोगों की स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई है तो वो लोग तो ना यूज़ करें। वैसे तो इस पर लिखा है ऑल स्किन टाइप, बट जिनकी बहुत ही ज़्यादा ड्राई है ना तो वो ना यूज़ करें। मेरी तो कॉम्बिनेशन है, मेरी गर्मियों में रहती है ऑयली, और मतलब मेरा जो टी जोन है ना वो ऑयली रहता है और इधर साइड चिक्स वगैरह ड्राई रहते हैं, तो मैं यूज़ कर सकती हूँ क्योंकि इसमें ऑयल नहीं है ना, इसलिए मना कर रही हूँ। ड्राई स्किन वालों के लिए तो है नहीं, बाकी अपना अपना तरीका यूज़ करने का। ऑल स्किन टाइप है तो कर भी सकते हैं। तो कर लेती हूँ अपना स्किन केयर रूटीन, उसके बाद जा रही हूँ सोने के लिए। और आज मेरे इस वाले हाथ में बहुत दर्द हो रहा है, मेरा एक्सीडेंट हुआ था ना तो इसी वाले हाथ में चोट लगी थी, तो जब कभी जब ज़्यादा काम वगैरह पड़ जाता है तो कभी कभी इस वाले हाथ में बहुत पेन होता है मुझे, तो एक ट्यूब रखा है उससे मैं मसाज करती हूँ ना तो आराम मिल जाती है। सो वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ एक लाइक they दिया करो यार, हम लोग बहुत मेहनत करते हैं, हाउस वाइफ हैं, बच्चे भी संभालने होते हैं, काम काज आप लोगों के लिए अपना पूरा डे रूटीन शेयर करना, एक एक चीज़ को रिकॉर्ड करके दिखाना, तो बहुत मेहनत लगती है। तो इस मेहनत के लिए एक लाइक, और पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब, प्यारा सा कमेंट कर देना। नेक्स्ट वीडियो में मिलती हूँ। Good night, take care, bye bye.